तो एक संकर क्रॉस और कुछ हमने उदाहरण देखे थे और द्विसंकर क्रॉस को हमने देखा था और इसी उदाहरण के द्वारा मेंडल ने कुछ नियम दिए थे। इसी उदाहरण के द्वारा हम समझेंगे मेंडल्स के नियम को। तो बच्चों, मेंडल ने तीन नियम दिए थे। एक नियम है प्रभाविता का नियम, जिसे हम कहते हैं लॉ ऑफ़ डोमिनेंस। दूसरा है पृथक्करण का नियम, लॉ ऑफ़ सेग्रीगेशन। तीसरा है स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम, लॉ ऑफ़ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। ये तीनों नियम हमको अच्छे से मालूम होने चाहिए और इनके उदाहरण के द्वारा हम इसे समझेंगे। सबसे पहला है प्रभाविता का नियम, लॉ ऑफ़ डोमिनेंस। मतलब नाम से ही समझ में आ रहा है कि जो गुण प्रदर्शित होंगे वो प्रभावी गुण होंगे और इसीलिए प्रभाविता का नियम इसे कह रहे हैं। तो मेंडल ने जब लंबे पौधे और बौने पौधों के बीच में क्रॉस कराया, पर परागण कराया, तो लंबे पौधों को उन्होंने दर्शाया था कैपिटल टी टी और उसके विपरीत जो दूसरा लक्षण था वो थे बौने पौधे, जिसको दर्शाया था स्मॉल टी टी। तो ये पौधे कैसे हो गए? समयुग्मजी पौधे हो गए, मतलब इनके कारक एक समान है इसलिए ये समयुग्मजी पौधे हुए, ठीक है। कैपिटल टी टी मतलब लंबे पौधे, स्मॉल टी टी मतलब बौने पौधे। अब इनके बीच में जब परपरागण कराया तो पहली पीढ़ी में जो पौधे प्राप्त हुए वे पौधे कैसे थे? कैपिटल टी और स्मॉल टी, मतलब सभी पौधे लंबे पौधे प्राप्त हुए। जबकि यहाँ पर बौने पौधे का कारक भी मौजूद है। कौन सा कारक है वो? स्मॉल टी। लेकिन कैपिटल टी प्रभावी कारक होने के कारण उसने स्मॉल टी जो कि अप्रभावी कारक है उसके गुण को दबा दिया। वो जो गुण है अप्रभावी गुण छिपा रहा पहली पीढ़ी में। तो इसलिए ये जो कारक बने, ये जो पौधे बने, ये पौधे कैसे हो गए? विषम युग्मजी, क्योंकि इसमें लंबे पौधे और बौने पौधे दोनों के कारक मौजूद है। लेकिन हमको जो प्रभाव दिखाई दे रहा है ये प्रभावी कारक का दिखाई दे रहा है, मतलब कैपिटल टी का प्रभाव दिखाई दे रहा है। तो पहली पीढ़ी में जो पौधे प्राप्त हुए सभी पौधे थे लंबे पौधे। तो इसलिए इस नियम को हम कहते हैं प्रभाविता का नियम। अब दूसरा जो नियम है वो है पृथक्करण का नियम। तो प्रभाविता का नियम में हमने देखा कि सभी पौधे जो थे ये लंबे थे, क्योंकि लंबा जो लक्षण था, पौधे का जो लंबाई का लक्षण था, लंबे जो पौधे थे वह प्रभावी गुण थे, इसलिए उसके गुण पहली पीढ़ी में दिखाई दिए। जब ये कैपिटल टी और स्मॉल टी का स्वपरागण हुआ, मतलब कैपिटल टी और स्मॉल टी मतलब लंबे पौधे का कैपिटल टी स्मॉल टी वाले पौधे से स्वपरागण कराया, तो द्वितीय पीढ़ी में जो पौधे प्राप्त हुए तो इनका जो रेशो आएगा कुछ इस प्रकार से होगा, इनका जो प्रतिशत आएगा। तो आप देखेंगे कि capital T small T capital T small T, क्योंकि ये विषम युग्मजी पौधे हैं, इनके बीच में स्वपरागण से क्या प्राप्त होगा, capital T capital T capital T small T capital T small T और स्मॉल टी और स्मॉल टी। मतलब द्वितीय पीढ़ी में 25 प्रतिशत पौधे लंबे पौधे हैं, 25 प्रतिशत पौधे बौने पौधे हैं और 50 प्रतिशत कैसे पौधे हैं, संकर पौधे। तो क्या हो रहा है, द्वितीय संतान पीढ़ी में परस्पर विपरीत लक्षणों का एक निश्चित अनुपात में पृथक्करण हो जा रहा है। मतलब एक निश्चित अनुपात में ये जो कारक है एक दूसरे से अलग हो जा रहे हैं, इसलिए हम इस नियम को कहते हैं पृथक्करण का नियम। पृथक होना मतलब अलग होना, ठीक है। तो ये कारक जो हो रहे हैं एक दूसरे से एक निश्चित अनुपात में अलग हो रहे हैं, तभी तो पचास पचास प्रतिशत संकर पौधे मिले, पच्चीस प्रतिशत लंबे पौधे मिले और पच्चीस प्रतिशत बौने पौधे मिले। तो इस नियम को कहते हैं पृथक्करण का नियम। अब तीसरा जो नियम है वो है स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम। इस नियम में जो उदाहरण आप लिखेंगे, जो हमने अभी देखा है द्विसंकर क्रॉस, तो जब मेंडल ने दो जोड़ी विपरीत लक्षणों के पौधों के बीच में संकर कराया, ठीक है, तो उन्होंने देखा कि जो दूसरी पीढ़ी में जो पौधे होते हैं इन कारकों का पृथक्करण जो होता है या इन कारकों का चयन जो होता है ये स्वतंत्र रूप से होता है, ठीक है। अर्थात एक लक्षण की वंशागति दूसरे लक्षण की वंशागति को प्रभावित नहीं कर रही है, ठीक है। ये स्वतंत्र रूप से एक दूसरे से क्या हो रहे हैं, अलग हो रहे हैं, इसलिए हम इसे स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम कहते हैं, ठीक है। मतलब अलग-अलग गुण एक दूसरे से स्वतंत्र रूप से अगली पीढ़ी तक युग्मकों के द्वारा पहुँचते हैं। जैसे कि हमने देखा था कि आ, गोल पीले बीजों का जब झुर्रीदार हरे बीजों के साथ स्व पर परागण की क्रिया हुई तो पहली पीढ़ी में कैसे पौधे मिले, सभी पौधे गोल और पीले मिले। और जब इन गोल और पीले पौधों का स्वपरागण हुआ तो दूसरी दूसरी पीढ़ी में जो पौधे मिले थे वो कैसे थे, गोल जो अनुपात प्राप्त हुआ था दूसरी पीढ़ी में वो क्या था, नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक। मतलब कि अलग-अलग गुण हमको पौधे के प्राप्त हुए थे, मतलब गोल पीले भी पौधे प्राप्त हुए थे, आ, गोल हरे पौधे भी प्राप्त हुए थे, झुर्रीदार पीले पौधे भी प्राप्त हुए थे और झुर्रीदार हरे पौधे भी प्राप्त हुए थे। तो ये कारक जो होते हैं ये स्वतंत्र रूप से एक दूसरे से अलग होकर युग्मकों के द्वारा अगली पीढ़ी में पहुँचते हैं, इसलिए इस नियम को स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम या लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट कहते हैं। तो बच्चों, लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट में आप द्विसंकर क्रॉस का उदाहरण के द्वारा इसको समझा सकते हैं। तो इस प्रकार से मेंडल ने तीन नियम दिए थे और तीनों नियम में से कोई भी नियम परीक्षा में पूछा जा सकता है, इसलिए आपको उदाहरण के द्वारा इन्हें अच्छे से याद करना है। तो क्रियाकलाप एक में कुछ आनुवंशिक लक्षणों के बारे में हमने पढ़ा है, हाँ, जैसे कि टुड्डी में गड्ढा, आँखों का रंग, त्वचा का रंग, और हमने देखा कि ये जो लक्षण होते हैं एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पहुँचते हैं, जिसे हम आनुवंशिक लक्षण कहते हैं। ऐसा ही एक लक्षण होता है सिकल सेल एनीमिया, और आपने इस सिकलिंग के बारे में सुना होगा। छत्तीसगढ़ में आ, बहुत से लोगों को ये रोग होता है, आ, जिसको हम कहते हैं सिकलिंग, सिकल सेल एनीमिया। तो क्या होता है ये? तो बच्चों <clears throat> सिकल सेल एनीमिया या सिकलिंग, जिसमें जो रक्त कोशिका होती है गोल न होकर हंसियाकार आकार की हो जाती है। हम जानते हैं कि हमारे शरीर की कोशिकाओं में 23 जोड़ी मतलब 46 गुणसूत्र पाए जाते हैं, जिसमें से 22 जोड़ी जो गुणसूत्र होते हैं वो होते हैं अलिंग गुणसूत्र या ऑटोसोम्स। एक जोड़ी गुणसूत्र जिसे हम कहते हैं लिंग गुणसूत्र, जिसके आधार पर लिंग का निर्धारण होता है। तो इस 22 जोड़ी गुणसूत्र जिसको हम अलिंग गुणसूत्र कह रहे हैं, इसमें से जो 11वें नंबर का गुणसूत्र है, अलिंग गुणसूत्र 11वें नंबर का, इसमें हीमोग्लोबिन प्रोटीन बनाने का एक कारक पाया जाता है और इस हीमोग्लोबिन प्रोटीन के कारक के कारण जो रक्त कोशिका होती है ये गोल रंग की रक्त कोशिका बनती है। इस हीमोग्लोबिन प्रोटीन के कारण गोल रक्त कोशिका का निर्माण होता है। लेकिन अगर इस 11वें नंबर के गुणसूत्र में जो हीमोग्लोबिन प्रोटीन की संरचना में किसी कारण से बदलाव हो जाता है या इनमें कोई अंतर आ जाता है, तब क्या होगा, ये गोल रक्त कोशिका न बनाकर हंसियाकार आकार की कोशिका बनाने लगती है।
तो रक्त कोशिका गोल न होकर कैसी हो गई? हंसियाकार आकार की। यहाँ पर आप देख सकते हैं गोल और हंसियाकार आकार की रक्त कोशिका में अंतर। तो इससे क्या होगा? तो बच्चों, अगर कोशिका हंसियाकार आकार की हो जाती है, रक्त कोशिका हंसियाकार आकार की हो जाती है, तो इससे ये नुकसान होता है कि हंसियाकार आकार होने के कारण ऑक्सीजन ग्रहण करने की जो क्षमता होती है बहुत कम हो जाती है। और अगर हमारी हर एक कोशिका को ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तो आप समझ सकते हैं कि जो रोगी होगा वो ठीक से काम नहीं कर पाएगा या जल्दी से थक जाएगा, थकान बहुत जल्दी आ जाती है। और ये जो कोशिकाएं होती हैं इनका जीवन काल भी बहुत छोटा है, 15 से 20 दिन का। जहाँ पर गोल रक्त कोशिका, इनका जो जीवन काल होता है ये 100 से 120 दिन का होता है। वहीं हस्याकार आकार की अगर रक्त कोशिका हो जाती है तो इनका जीवन काल कितना होता है? 15 से 20 दिन का। और ऑक्सीजन ग्रहण करने की क्षमता भी बहुत कम हो जाती है, इसमें ऑक्सीजन बहुत अच्छे से ग्रहण होती है, ठीक है। तो मान लिया जाए ये जो सिकलिंग के कारक है, अगर किसी माता या पिता में ये सिकलिंग के कारक मौजूद है तो उनसे आगे आने वाली जो पीढ़ी है, उनकी जो संतानें होंगी, उनमें क्या ये कारक पहुंचेंगे या उनसे होने वाली संतान में किस प्रकार की संतान होने की संभावना हो सकती है। तो इसे हम आ, एक क्रॉस करके या इन कारकों को क्रॉस करके समझने का प्रयास करते हैं। तो बच्चों, मान लिया जाए कि सामान्य अगर हीमोग्लोबिन प्रोटीन है तो उसको जो कारक दर्शा रहे हैं, उसके लिए जो कारक होंगे वो होंगे कैपिटल आर आर, मतलब सामान्य गोल रक्त कोशिका, ठीक है। रक्त कोशिका कैसी है? सामान्य गोल रक्त कोशिका है, मतलब कैपिटल आर आर। और अगर रक्त कोशिका का आकार हंसियाकार हो जाता है तो उसके लिए जो कारक दर्शा रहे हैं वो है स्मॉल आर आर, ठीक है। अब मान लिया जाए कि पिता है, इनमें कैपिटल आर और स्मॉल are कारक उपस्थित है, मतलब अप्रभावित वाहक होंगे ये, ठीक है, मतलब इनमें अप्रभावित जीन उपस्थित है। यहाँ पर स्मॉल are मतलब सिकल सेल एनीमिया का कारक उपस्थित है, लेकिन ये कैसा है? अप्रभावी, क्योंकि प्रभावी कारक भी है, सामान्य गोल रक्त कोशिका का भी कारक मौजूद है। तो मान लिया जाए पिता जो कि अप्रभावित वाहक पिता है, जिनका कारक है कैपिटल आर स्मॉल are, और माता है, इनका भी जो कारक है कैपिटल आर स्मॉल are, ये भी है अप्रभावित वाहक माता। तो इनसे होने वाली जो संतान होंगी वो कैसी हो सकती है? तो अगर कैपिटल आर कैपिटल आर मिल जाता है, ठीक है, इनके द्वारा जो संतान बनेगी, अगर कैपिटल आर कैपिटल आर बनती है तो वो संतान कैसी होंगी? सामान्य, मतलब इनमें जो रक्त कोशिका होंगी ये गोल रक्त कोशिका बनेगी। अब मान लिया जाए कि कैपिटल आर और स्मॉल are भी बन सकती है, कैपिटल आर स्मॉल are भी बन सकती है और स्मॉल आर स्मॉल are भी बन सकती है। इस प्रकार चार प्रकार की संतान बनने के चांसेस है। तो अगर कैपिटल आर स्मॉल are की जो संतानें बनेगी जो कि होंगे वाहक, क्योंकि इनमें सिकलिंग के कारक मौजूद है, तो ये हो गए वाहक, मतलब फिर से इनसे जो संतानें बनेगी उनमें भी वो कारक जाने की संभावना है। मान लिया जाए कि अगर स्मॉल आर स्मॉल are बनता है, ठीक है, अगर संतानें स्मॉल आर स्मॉल are कारक उनमें उपस्थित है, तो ये पूरी तरीके से क्या है, सिकलिंग के कारक मौजूद है, और ये जो व्यक्ति होगा, ये जो संतान होंगी, ये कैसी होगी, रोगी होंगी, क्योंकि इनकी जो रक्त कोशिका है ये कैसी रहेंगी, हंसियाकार आकार की होगी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर माता में अप्रभावित वाहक कैपिटल आर स्मॉल are है, वैसी पिता में भी अगर कैपिटल आर स्मॉल are कारक मौजूद है, तो उनसे होने वाली संतानें सामान्य, चार में से एक सामान्य हो सकती है, दो जो होंगी उनमें वाहक मतलब सिकलिंग के जीन उपस्थित होंगे, और एक अगर स्मॉल आर स्मॉल are बनती है तो वो कैसी होंगी, वो रोगी संतान होंगी जिसमें सिकलिंग के वाहक उपस्थित हैं। तो बच्चों, ये जो सिकल सेल एनीमिया जिसके हम बात कर रहे हैं, जिसमें कि जो रक्त कोशिकाएं होती है वो हंसियाकार आकार की हो जाती है, जिससे ऑक्सीजन ग्रहण करने की क्षमता कम हो जाती है। लेकिन इनकी खास बात ये होती है कि इस कोशिका में मलेरिया के परजीवी जो है वो जीवित नहीं रह पाते। मतलब हम कह सकते हैं कि मलेरिया के प्रति प्रतिरोधक तक, प्रतिरोधक क्षमता इनमें पाई जाती है। मतलब ऐसे जो व्यक्ति है जिनमें सिकल सेल एनीमिया से ग्रसित है या जिनकी कोशिकाएं सिकलिंग, जिनकी कोशिकाएं हंसियाकार आकार की है, तो ये जो पेशेंट होंगे, ये जो रोगी होंगे, इनमें मलेरिया के परजीवी जीवित नहीं रहेंगे, जीवित नहीं रहेंगे, जिससे इन्हें इनमें मलेरिया होने के कोई चांस नहीं रहेंगे। तो नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है मनुष्य में लिंग निर्धारण। मनुष्य में लिंग निर्धारण, सेक्स डिटर्मिनेशन इन ह्यूमन। तो लैंगिक कर जनन करने वाले जो जीव होते हैं ये एक लिंगी और द्विलिंगी होते हैं। एक लिंगी मतलब जिनमें जनन अंग अलग-अलग जीवों में उपस्थित है, और द्विलिंगी मतलब एक ही जीव में दोनों जनन अंग उपस्थित हैं।
जैसे कुछ जंतुओं में, पौधों में, और एक लिंगी जैसे कि मनुष्य। तो मनुष्य में जो तेईसवां गुणसूत्र है, तेईसवें गुणसूत्र की एक जोड़ी कारकों से लिंग का निर्धारण होता है, जिसमें मादा में एक्स एक्स गुणसूत्र होते हैं तो नर में एक्स वाई गुणसूत्र होते हैं। तो अभी हमने जाना कि मनुष्य में तेईस जोड़ी गुणसूत्र होते हैं, जिसमें से 22 जोड़ी जो गुणसूत्र होते हैं ये अलिंग गुणसूत्र है, और एक जोड़ी जो गुणसूत्र होता है वो होता है लिंग गुणसूत्र। अब 22 जोड़ी गुणसूत्र मतलब जिसमें से 44 गुणसूत्र समजात है, मतलब अलिंग गुणसूत्र है, और एक जोड़ी मतलब दो गुणसूत्र लिंग गुणसूत्र है, तो टोटल हो गए 46 गुणसूत्र। तो बच्चों, पुरुषों की जो जनन कोशिका है उनमें 22 जोड़ी अलिंग गुणसूत्र प्लस एक्स वाई, ये हो गए लिंग गुणसूत्र, किसमें? पुरुषों में। तो टोटल कितने हो गए? 46। ऐसे ही स्त्री में क्या होगा? 22 अलिंग गुणसूत्र प्लस एक्स एक्स बराबर कितने हो गए? 46 गुणसूत्र। तो बच्चों, ये जो एक्स गुणसूत्र होता है ये मादा का मादा का निर्धारण करता है, मतलब लड़की होगी इसका निर्धारण करेगा, और जो वाई गुणसूत्र होता है ये नर का निर्धारण करता है। तो पुरुषों की जो जनन कोशिका है वृषण, इससे शुक्राणु का निर्माण होता है, मतलब स्पर्म का निर्माण होता है। मादा की जनन कोशिकाओं से अंडाणु का निर्माण होता है, और जब शुक्राणु और अंडाणु का मेल होता है, और ये जो शुक्राणु और अंडाणु होते हैं ये जनन कोशिका है नर की और मादा की, इनमें जो गुणसूत्रों की संख्या होती है ये होती है आधी। तो जब शुक्राणु और अंडाणु का मेल होता है तब किसका निर्माण होता है? युग्मनज का निर्माण होता है या जाइगोट का निर्माण होता है। तो गुणसूत्रों की जो संख्या होती है फिर से क्या हो जाती है? डबल हो जाती है, द्विगुणित हो जाती है। ठीक है, अब संतति लड़का होगी या लड़की ये निर्भर करेगा कि किस प्रकार का गुणसूत्र मिला है। अगर एक्स एक्स आता है मतलब मादा, मतलब लड़की हुई, और अगर एक्स वाई आता है मतलब नर या लड़का हुआ। तो यहाँ पर आप इससे समझने का हम इसे प्रयास करते हैं। यहाँ पर देखिए जो शुक्राणु है ये नर जनन कोशिका है, ठीक है, इनमें गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है? आधी। ठीक है, तो आधी मतलब 22 प्लस एक्स और 22 प्लस वाई। एक्स और वाई जो होते हैं ये क्या होते हैं? नर जनन गुणसूत्र है, ठीक है, नर के गुणसूत्र है, ठीक है। एक्स और वाई क्या है? नर के गुणसूत्र है, ठीक है। तो 22 प्लस एक्स और 22 प्लस वाई मतलब ये हो गए शुक्राणु, ठीक है। ऐसे ही अंडाणु में क्या है? 22 प्लस एक्स और 22 प्लस एक्स, क्योंकि इसमें एक्स एक्स होते हैं, मतलब ये हो गई मादा। अब ये देखिए कि कौन सा गुणसूत्र मादा के कौन से गुणसूत्र से मिल रहा है, ठीक है। अब शुक्राणु का जो 22 प्लस एक्स है, मान लिया जाए ये 22 प्लस एक्स अगर अंडाणु 22 प्लस एक्स से मिलता है तो टोटल कितने हो गए? 44 हो गए। 44 प्लस एक्स एक्स मतलब गुणसूत्र की संख्या यहाँ पर क्या हो गई? डबल हो गई, द्विगुणित हो गए गुणसूत्र। और एक्स एक्स बना मतलब ये क्या हुई? लड़की या मादा का निर्माण हुआ। ऐसे ही 22 प्लस एक्स का अगर 22 प्लस एक्स अगर मादा के अंडाणु के 22 प्लस एक्स से मिलता है, तब भी क्या बनेगा? 44 प्लस एक्स एस, मतलब फिर से यहाँ पर गुणसूत्रों की संख्या डबल हो गई और एक्स एक्स बना, मतलब ये क्या हुई? मादा लड़की हुई, ठीक है। लेकिन अगर शुक्राणु का 22 प्लस वाई अगर मादा के अंडाणु के 22 प्लस एक्स से मिलता है, तब क्या बनेगा? 44 प्लस एक्स वाई। तो क्योंकि यहाँ पर एक्स वाई बना और वाई जो गुणसूत्र होता है ये नर का निर्धारण करता है, तब यहाँ पर क्या होगा? 44 प्लस एक्स वाई मतलब ये बना लड़का, ठीक है, ठीक है, यहाँ पर क्या बना? लड़के, लड़का बना। ऐसे ही 22 प्लस वाई शुक्राणु का मेल अगर मादा के 22 प्लस एक्स अंडाणु से होता है तो फिर से यहाँ पर क्या बनेगा? 44 प्लस एक्स वाई, मतलब यहाँ पर क्या बना? लड़का या नर का निर्माण होगा। इस प्रकार से जो लड़का या लड़की बनने की जो संभावना होती है ये 50-50 प्रतिशत ही होती है। ये निर्भर करता है कि किस प्रकार का शुक्राणु का गुणसूत्र, शुक्राणु का कौन सा गुणसूत्र अंडाणु के कौन से गुणसूत्र से मेल करता है, इस पर निर्भर करेगा कि लड़का होगा या लड़की। तो बच्चों, इस चैप्टर में हमने जाना कि आनुवंशिकी के क्षेत्र में मेंडल का काफ़ी योगदान रहा है। मेंडल ने जो कारक शब्द का इस्तेमाल किया था, बाद में जाकर कारक की जगह इन्हें जीन कहा गया।
मेंडल ने बताया कि कैसे जनक से संतान का निर्माण होता है और आनुवंशिक जो लक्षण होते हैं वो जनक से संतान में पहुंचते हैं। मेंडल ने मटर के पौधों पर बहुत सारे प्रयोग किए, उन्होंने संकरण कराया, इस आधार पर उन्होंने एक संकर द्विसंकर क्रॉस के बारे में बताया, किस प्रकार से अनुपात निकलता है ये भी उन्होंने बताया। और इन प्रयोगों के आधार पर मेंडल ने जो नियम दिए, तीन नियम उन्होंने दिए और तीन नियम के आधार पर उन्होंने ये बताया कि, कि लक्षणों की वंशांगति कैसे होती, कैसे एक पीढ़ी से लक्षण जो है ये दूसरी पीढ़ी में पहुंचते हैं। ऐसे ही मेंडेलीय नियम के आधार पर ही मनुष्य में लिंग का निर्धारण कैसे होता है ये भी अभी हमने जाना। तो बच्चों, मनुष्य में गुणसूत्र में पाए जाने वाले जो जीन है इनकी पहचान की जा चुकी है, किस प्रकार के जीन पाए जाते हैं और इन जीन की पहचान से क्या हो रहा है, आनुवंशिक रोग की पहचान आसानी से हो रही है और इनके इलाज में भी आनुवंशिकी बहुत सहायता कर रही है। आनुवंशिक तकनीकी के ज़रिए क्या कर रहे हैं, जीन में परिवर्तन कर अलग-अलग प्रकार के पेड़ पौधे, जीव जंतु और इंसानों में बीमारियों के प्रति प्रतिरोधात्मक क्षमता विकसित की जा रही है। इस प्रकार से आनुवंशिकी के अध्ययन से फसल उत्पादन करने में भी काफ़ी सहायता मिल रही है और आनुवंशिकी रोगों के इलाज में बीमारियों का पता करने के लिए काफ़ी सहायक सिद्ध भी हो रही है।